ग्रिकेट की inside खबरों के लिए सब्सक्राइब करें फ्लेम मीडिया और इसके बाद बेल आइकन को प्रेस करें ता कि सब से पहले आपको मिलें किरिकेट की exclusive खबरें भारत को चिन्ने के मैदान में वंडे सीरीज की पहली हार मिली और सीरीज में भारत पीछे हो गया अब विशाका पत्नम वंडे को हर हाल में जीतना होगा ताकि सीरीज में रहा जा सके अब ऐसे में चिन्ने वंडे को देखे हैं तो यहां चार बड़े खिलाडी ऐसे रहे जिन्होंने टीम इंडिया को मैच हरा दिया भारत की हार की मुझ्रिम यही चार खिलाडी हैं तो आप तो दिगज सुनिल का उसकर ने भी इस पर बड़ी बात कह दिया है तो आपको बताते हैं कौन-कौन है वो चार खिलाडी जो भारत की हार की सबसे बड़ी वज़े हैं आप भी कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपके नजर में किसने हराया भारत को मैच तो टीम इंडिया को चिन्ने में आर्ट फिकेट से करारी हार मिली आप ऐसे में हर की सबसे बड़ी वज़े तो कप्तान विराट को ली हैं वो इसलिए ही नहीं कि सिर्फ विराट ने रन नहीं बिनाए बलकि इसलिए भी क्योंकि विराट ने बेहद अनबैलेंस टीम चुनी विराट के पास गैंदबाजी के 6 ओप्शन थे लेकिन उन में से सिर्फ 3 ही ऐसे थे जिनसे पूरे 10 ओवर गैंदबाजी कराई जा सकती थी बाकी 20 ओवर्स में ही कहानी बिलकुल बदल गई शीवम दुबे युवा हैं लेकिन उनकी गैंदबाजी 10 ओवर लाइक नहीं है ये समझना होगा साथी के दार जादा हो भी सिर्फ पार्ट टाइमर ही है यहीने स्प्रिंट फैंडली विकेट पर चहल को बाहर रखना भी बेहद गलत फैसला सावीद हुआ हार के दूसरे बड़े मुझ्रिम है उपकप्तान रोईद चर्मा आखें जमने के बाद हिट मैन अपना विकेट फैंक कर चले गए और रोईद ने बेहद गेर जिमिदार शॉट केला जिस पर हिट मैन आउट वे हार के तीसरे मुझ्रिम शिवम दूबे है बैटिंग के दोरान दूबे जी रन नहीं बना पाए जबकि आकरी मौके पर उनसे फटाफट रन बनाने की उम्मीद थी लेकिन वो कुछ भी नहीं कर पाए यही नहीं आट होवर की गैंद बाजी में भी शिवम दूबे ने 70 रन हिन रही जड़ेजा ने दस ओवर के कोटे में टाउन दिये और कोई भी विकेड नहीं लिया और वेसंडीज के बले बाजों ने उनकी गैंदो पर बेहद आसानी से रन बनाए मैच के बाद अधिगत सुनिल गाउसकर ने भी कहा कि अब बहुत ज्यादा प्रयोग ठीक नही अधिये ऐसे खिलाड़ी टीम में नहीं होने चाहिए जो ना बैटिंग कर पाते हैं और ना ही बॉलिंग का उसकर का इशारा साब साब शिवम दुबे और रविंदर जड़ेजा की तरफ था तो खुल मिला कर यतिहार के चार मुझनिम वैसे टीम इंडिया को प्रयोगों से बाहर निकल कर मैच जीतने के लिए खेलना ही होगा अब आपका क्या कहना है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं फ्लेम मीडिया रिपोर्ट